विद्यार्थियों, JCERT के डीजी स्कूल में आपका स्वागत है। विद्यार्थियों, आठवीं कक्षा के सामाजिक विज्ञान विषय के अंतर्गत हम इतिहास का अध्ययन कर रहे हैं और हम आपके इतिहास के सातवें अध्याय, जिसका नाम है ब्रिटिश काल में शिक्षा। तो विद्यार्थियों, इस चैप्टर पे हमने ये जानने का प्रयास किया कि प्राच्यवादी कौन हैं। हमने ये जानने की कोशिश की कि ओरिएंटलिस्ट कौन है। थोड़ा सा मैं पुनः दोहरा दूं कि ओरिएंटलिस्ट वे लोग थे जो कि भारतीय भाषाओं को प्रश्रय देते थे और भारतीय भाषाओं में जो साहित्य उपलब्ध था उसको महत्वपूर्ण मानते हुए वे शिक्षा के विकास में लगे हुए थे। तो ऐसे लोगों में कौन-कौन थे विद्यार्थियों? ऐसे लोगों में थे Henry Thomas Colebrooke, William Jones, है ना, और एक नथनियल हॉलहेड। तो इन सभी के बारे में हम लोगों ने पढ़ा है और ओरिएंटलिस्ट के बारे में हम लोगों ने जान लिया है। विद्यार्थियों, इसी क्रम में हम लोगों ने ये भी जानने की कोशिश की है कि एशियाटिक सोसाइटी क्या है, कहाँ पे है, है ना, और इसकी भारतीय शिक्षा के क्षेत्र में क्या भूमिका है। एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल के बारे में हमने जाना, एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बॉम्बे के बारे में भी हमने जान लिया है। तो इस क्रम में विद्यार्थियों, जो और कुछ महत्वपूर्ण बातें हैं वो हम जानने का प्रयास करेंगे। हम लोगों ने कलकत्ता मदरसा के बारे में भी जाना, जो कि आज के डेट में आलिया यूनिवर्सिटी के नाम से जाना जाता है। तो चलिए, अब तक जो प्राच्यवादियों के बारे में मैं आपको जानकारी दे रहा हूँ वो समाप्त नहीं हुई है। इसी क्रम में मैं आ, आपको आगे जोनाथन डंकन के बारे में बताता हूँ। तो विद्यार्थियों, यहाँ पे आप जोनाथन डंकन की तस्वीर देख सकते हैं। सन सत्रह सौ इक्यानवे में ब्रिटिश रेजिडेंट जोनाथन डंकन द्वारा बना, बनारस में यानी कि वाराणसी में हिंदू कॉलेज की स्थापना की गई ताकि वहाँ प्राचीन सांस्कृतिक ग्रंथों की शिक्षा दी जा सके और देश का शासन चलाने में मदद मिले। तो विद्यार्थियों, कितना महत्वपूर्ण लग रहा होगा आपको कि अंग्रेज भारत आते हैं, भारतीय भाषाओं को इम्पोर्टेंस देते हैं और भारतीय संस्कृति से जुड़े हुए जो संस्थान हैं वैसे संस्थान बनाते हैं और उन्हीं भाषाओं के विकास में अपना योग देते हैं। तो ये अच्छी बात है, लेकिन इसके पीछे की भावना विद्यार्थियों ये भी हो सकती है कि वे जो हैं भारत पर अपना शासन को ज़्यादा दुरुस्त करने के लिए ऐसा करना चाहते होंगे, ऐसा हो सकता है, है ना। तो इसकी चर्चा तो पाठ्यपुस्तक में नहीं है, लेकिन हम लोग इसको समझने की कोशिश करते हैं।
विद्यार्थियों देखिए, भारतीय शिक्षा पद्धति की महत्ता को स्वीकारते हुए पौराणिक नगरी काशी में, पौराणिक नगरी बच्चों क्यों? क्योंकि ये पुराणों में भी वाराणसी का जिक्र है। तो भारतीय शिक्षा पद्धति की महत्ता को स्वीकारते हुए पौराणिक नगरी काशी में सन सत्रह सौ इक्यानवे में संस्कृत कॉलेज ऑफ बनारस की स्थापना जोनाथन डंकन ने की थी। ठीक है विद्यार्थियों, यदि आप संस्कृत कॉलेज ऑफ बनारस को आज देखने चा, देखना चाहेंगे तो ये आज भी मौजूद है। आज इस संस्थान को संपूर्णानंद संस्कृत विश्वविद्यालय कहा जाता है। ठीक है विद्यार्थियों, तो देखिए सन सत्रह सौ छप्पन में जन्मे जोनाथन डंकन सत्रह सौ पंचानवे से 1818 में मृत्यु होने तक तत्कालीन बॉम्बे प्रेसिडेंसी के गवर्नर रहे। कैरियर के शुरुआती दौर में सन 1788 में उन्हें लॉर्ड कॉर्नवालिस ने बनारस के अधीक्षक पद पर तैनात किया था। उन्हें काशी के महत्व का बोध हुआ और उन्होंने इसे शिक्षा के क्षेत्र में प्रयोग करते हुए संस्कृत कॉलेज बनारस की स्थापना की। बनारस से ही उनकी पदोन्नति देकर सन सत्रह सौ पंचानवे में तत्कालीन मुंबई का गवर्नर बना दिया गया था। तो ये इन बातों को समझे होंगे विद्यार्थियों। चलिए और हम आगे बढ़ते हैं। प्राच्यवादियों का विरोध। विद्यार्थियों अब ये क्या बात हो गई, अंग्रेजों में से ही कुछ अंग्रेज ऐसे हैं जो कि ओरिएंटलिस्ट का विरोध करते हैं, यानी कि प्राच्यवादियों का विरोध करते हैं। क्यों करते हैं? चलिए स्क्रीन पे आप देखिए। परंतु कंपनी के सभी अफसर, कंपनी यानी कि ईस्ट इंडिया कंपनी, परंतु कंपनी के सभी अफसर इन विचारों से सहमत नहीं थे। इनमें से बहुत सारे प्राच्यवादियों के कटु आलोचक भी थे। कई ईसाई मिशनरियों ने इस बात का समर्थन किया कि पाश्चात्य साहित्य यानी कि वेस्टर्न लिटरेचर जो है और ईसाई पत्र अंग्रेजी माध्यम के द्वारा प्रचारित किया जाना चाहिए। कई ईसाई मिशनरियों ने प्राचीन विद्या प्रणाली को पुनर्जीवित करने की निंदा की, है ना। यानी कि ओरिएंटलिस्ट जो कि 50 वर्षों से जो लगे हुए थे भारतीय भाषाओं को समर्थन देने में, उसका विरोध भी हो रहा था। सन 1830 के दशक तक प्राच्यवादियों यानी ओरिएंटलिस्ट का विरोध और तीखा हो गया था। लॉर्ड मेकाले, जिन्हें थॉमस बेविंगटन मेकाले भी कहते हैं, इन आलोचकों में सबसे मुखर और प्रभावशाली विचारक थे। विद्यार्थियों, आप लोगों ने सुना होगा लॉर्ड मेकाले की शिक्षा पद्धति। तो लॉर्ड मेकाले की जो शिक्षा पद्धति थी वो क्या थी? वो लॉर्ड मेकाले वास्तव में भारत को एक असभ्य देश मानता था, है ना।
भारत को एक असभ्य देश मानता था और उसकी ये सोच थी कि भारत में जो है वो अंग्रेजी शिक्षा को ही प्रश्रय मिलना चाहिए, है ना। तो उनके द्वारा कुछ ऐसा सिस्टम आगे चल के तैयार किया गया जिसके चलते कि आज जो भारत में आप शिक्षा पद्धति आप देख रहे हैं, वो शिक्षा पद्धति आप मतलब एक तरह से मेकाले की शिक्षा पद्धति के नाम से ही जाना जाता है। ठीक है विद्यार्थियों, और इनकी जो कुछ सोच है ना, उस सोच को यदि हम उन्हीं के शब्दों में यदि हम कहें तो वो कहते हैं कि a single shelf of a good European library was worth the whole native literature of India and Arabia. मतलब वो कहते हैं क्या कि यूरोप के किसी अच्छे लाइब्रेरी, अच्छे पुस्तकालय का जो एक सेल्फ है ना, उस सेल्फ में जितनी पुस्तकें रखी हुई है वे पुस्तकें संपूर्ण भारत और अरब के साहित्य से कहीं ज़्यादा है। तो आप सोचिए कि लॉर्ड मेकाले जो हैं वो भारत के बारे में जो सोचते हैं वो कितना दूर तक सही है और कितना दूर तक गलत है। क्या हमारा संस्कृत साहित्य जो है इतना मतलब हमारा संस्कृत साहित्य इतना संपन्न है, इतना कुछ है उसमें, है ना, वेदों पुराणों, है ना, और उसी तरह से रामायण महाभारत और न जाने संस्कृत में क्या कुछ है, तो उन सभी को भूल जाते हैं वो। और वो कहते हैं क्या कि यूरोप का एक साधारण सा जो लाइब्रेरी है, एक छोटा सा पुस्तकालय है, उसके एक, एक सेल्फ में जितनी पुस्तकें रखी हुई है, जितना ज्ञान विज्ञान का चीज़ है, उत, उतना जो है संपूर्ण भारत का लिटरेचर और संपूर्ण अरेबिया का, संपूर्ण अरब का लिटरेचर हो सकता है। तो आप सोचिए, तो स्क्रीन पे देखिए विद्यार्थियों, लॉर्ड मेकाले भारत को असभ्य देश मानते थे जिसे सभ्यता का पाठ पढ़ाना जरूरी था। मेकाले के मुताबिक पूर्वी ज्ञान की कोई भी शाखा इंग्लैंड की प्रगति के समकक्ष नहीं थी। मेकाले का कहना था कि एक अच्छे यूरोपीय पुस्तकालय का केवल एक खाना ही भारत और अरबों के समूचे देसी साहित्य के बराबर है। इससे मेकाले के भारतीय रीति रिवाज और साहित्य के लिए तिरास, तिरस्कारपूर्ण दृष्टि साबित होती है। मतलब वो तिरस्कारपूर्ण दृष्टि भारत के लिए रखते थे। आगे विद्यार्थियों, मेकाले भारतीय समाज में ब्रिटिश मानसिकता विकसित करना चाहता था, जो शरीर, मन और खून से तो भारतीय हो, वैचारिक और बौद्धिक स्तर पर अंग्रेज हो, ताकि ब्रिटिश सत्ता को चिरस्थायी बनाया जा सके। आप समझ सकते हैं विद्यार्थियों। तो इसके आगे है विद्यार्थियों मेकाले का मिनट्स, जिसको हम लोग कहते हैं मेकाले का विवरणी। सन 1830 में लॉर्ड मेकाले के द्वारा भारतीय शिक्षा की नई व्यवस्था को लेकर एक लंबा पत्र एक बहुत बड़ा लेटर तत्कालीन गवर्नर जनरल जो थे जनरल लॉर्ड विलियम बेंटिक, तो उनको एक पत्र लिखा गया था। उसी पत्र को मेकाले के मिनट्स के नाम से जाना जाता है। तो यदि कभी आपसे ये प्रश्न पूछा जाएगा कि मेकाले का मिनट्स क्या चीज़ है, तो मेकाले का मिनट्स एक पत्र है जो कि काफ़ी लंबा है और उसमें भारत में शिक्षा की क्या व्यवस्था होना चाहिए इसके बारे में विस्तार से लिखा हुआ है। और ये पत्र किसको लिखा गया था? तत्कालीन गवर्नर जनरल जो लॉर्ड विलियम बेंटिक थे उनको लिखा गया था। ठीक है विद्यार्थियों, तो उनके द्वारा जो कुछ लिखा गया था उसी के आधार पर सन 1835 में अंग्रेजी शिक्षा अधिनियम यानी इंग्लिश एजुकेशन एक्ट 1835 बनता है, है ना। 1835 की अंग्रेजी शिक्षा अधिनियम क्या थी उसको आप देखिए विद्यार्थियों। मेकाले के मिनट्स के आधार पर 1835 का अंग्रेजों का शिक्षा अधिनियम पारित किया गया। यह फैसला भी लिया गया कि अंग्रेजी को उच्च शिक्षा का माध्यम बनाया जाए और कलकत्ता मदरसा तथा बनारस के संस्कृत कॉलेज जैसे प्राच्यवादी संस्थानों को बढ़ावा न दिया जाए। इन संस्थानों को अपने आप क्षरण का शिकार होते जा रहे अंधकार के मंदिर की संज्ञा दी गई। देखिए बच्चों, कितनी भयावह बात है, है ना। जो काम विलियम जोन्स ने किया उसका ठीक उलट किसने किया? थॉमस बेविंगटन मेकाले ने किया। ठीक है विद्यार्थियों, अब आगे आप देख लीजिए सन अठारह ईस्वी में छोटा नागपुर के कमिश्नर, देखिए ये विद्यार्थियों, ये जो अभी जो मैं जानकारी दे रहा हूँ वो झारखंड के संदर्भ में है। यहाँ पे जो आप तस्वीर देख रहे हैं वो रांची जिला स्कूल का है। रांची जिला स्कूल कब बनता है? अठारह में। इंग्लिश एजुकेशन एक्ट कब बनता है? 1835 में, यानी कि चार साल के बाद रांची का जिला स्कूल बनता है, जो कि आप रांची में देख सकते हैं, है ना। तो सन अठारह ईस्वी में छोटा नागपुर के कमिश्नर जे आर ओसले द्वारा लॉर्ड मेकाले की शिक्षा नीति के तहत रांची जिला स्कूल की स्थापना की गई, जो मिडिल स्तर का था। तो शुरुआत में मिडिल स्तर का रहा होगा, है ना। आज तो विद्यार्थियों ये प्लस टू स्कूल है, आपको पता है, और इसका नाम भी चेंज हो गया है, है ना, लेकिन फिर भी ये जिला स्कूल के नाम से जाना जाता है। तो विद्यार्थियों, इस चैप्टर में आगे हम लोग बहुत कुछ पढ़ने वाले हैं। आगे हम लोग ये भी जानेंगे कि ब्रिटिश काल में ही शिक्षा के मामले में और कौन-कौन से परिवर्तन हुए, तो इसके बारे में हम लोग अभी अध्ययन करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। उसमें हम लोग विशेष रूप से वुड्स डिस्पैच के बारे में पढ़ेंगे, जो कि व्यवसाय के लिए जो शिक्षा है उस संदर्भ में अंग्रेजों का जो प्रयास था तो वो चीज़ें हम अगले वीडियो में पढ़ेंगे। अभी वर्तमान में आप लोगों ने क्या जाना बच्चों? एक तो प्राच्यवादियों के बारे में जाना, ओरिएंटलिस्ट के बारे में, और दूसरा आप लोगों ने क्या जाना, इंग्लिश एजुकेशन एक्ट 1835, जिसका संबंध लॉर्ड मेकाले से है, और हम लोग हमेशा आम बोलचाल की भाषा में कहते हैं लॉर्ड मेकाले की शिक्षा पद्धति या मेकाले की शिक्षा पद्धति। आज जो भारत में शिक्षा पद्धति है वो लॉर्ड मेकाले की शिक्षा पद्धति है, है ना। तो इसकी चर्चा अभी इन दो वीडियोस के माध्यम से मैंने आपको किया, और आगे भी इस चैप्टर से आपको जुड़े रहना है विद्यार्थियों, और अगले वीडियो को आपको देखना है। और विद्यार्थियों आपके लिए एक निर्देश है, आप स्क्रीन पे देख सकते हैं झारखंड डीजी स्कूल ऐप। प्रिय विद्यार्थियों, आप दो बातें याद रखें। नंबर वन, आप झारखंड डीजी स्कूल ऐप अवश्य डाउनलोड कर लीजिए। विद्यार्थियों, प्रत्येक दिन जो आपको लिंक भेजे जाते हैं वो लिंक तो आप देखते ही हैं, लेकिन डीजी स्कूल ऐप जब डाउनलोड कर लेंगे तो निश्चय ही आपको ये लाभ होगा कि आप प्रत्येक दिन का जो पाठ्य सामग्री है उसको देख सकेंगे। दूसरा विद्यार्थियों, किसी भी वीडियो पर जो टिप्पणी आपको करने की इच्छा हो या कोई नया वीडियो किसी खास विषय पर आपको विस्तार से चाहिए तो वह भी टिप्पणी के माध्यम से कमेंट्स जरूर कीजिएगा। ठीक है विद्यार्थियों, जोहार विद्यार्थियों, जय हिंद विद्यार्थियों।